अधिराद संसत के केंद्रिय कक्ष में आयोजित भव्य उद्गाटन सम्हारू में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के हाथों लॉंचिंग होई जिसके बाद से पूरा देश एक सिंगल कॉमन मार्किट में तब्दील हो गया इसी सब को देखते हुए देश के जाने माने चार्टेड अकाउंटेट और बाबा जस्वन्त सेंग डांटर कॉलिज होस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टिटूट के चेर्मेन अमेम भसीन ने लोगों को जिस्ट के फायदों के बारे में बताया आप भी देखिए मैं एमेम बसीन हूँ चार्टर अकाउंटन्ट हूँ और इंडिरेक्ट टैक्स लॉग की प्रैक्टिस करता हूँ इस्ट पटेल नगर में और मैं इस सी ए प्रफेशन में 1985 जन्वरी से हूँ गोर्णमेंट की पूरी तरके से त्यारी नहीं है क्योंकि अभी तक कोई ऑफिस नहीं है अगर किसी वेपारी ने रिजिट्रेशन के लिए अपलाई किया है और उसका रिजिट्रेशन पांस साथ दिन दस दिन नहीं आता पर उसके पास कोई रास्ता नह ही का कोई फार्मेट फाइलाइज नहीं हुआ जो भरके दे और बिना ड्यूटी के या आई जी एस्टी के वह एक्सपोर्ट कर सके तो गोर्णमेंट को यह चाहिए कि इतना हमारे पास इंटेलिजेंस या चार्टर अकॉंटन्ट हैं कॉस्ट अकॉंटन्ट हैं वकील हैं इ उनकी समसिय जो हैं अधिकारी लोग नहीं निपाब सकते क्योंकि अधिकारी रेविन्यू मांइंडि़ होते हैं यह जो वकील हैं या चार्ट अकॉंटन्ट हैं काॉंटन्ट हैं कंपनी Benson यह बिजनेस ओर इंट लोग हैं यह वयपारी को प्यार से अगर समझाएंगे तो की बात समझ में आ जाएगी और वो उसकी भाषा में बात करना जानते हैं तो गोर्मिट को इनको फैसिलिटेटर इमिडेटली अपॉइंट कर देना चाहिए हर शहर में कम से कम पांच जैसे जितनी तेदाद में वेपारी या उनके अकाउंटरंट या उनके सलाकाल जो भी समस हैं धीरे-धीरे अपने आप कम होती जाएंगी अभी बड़ा एक खोफ सा महोल आया हुआ है लोगों के मन में हलांकि ने रिटरंस फाइलिंग की और सब चीज़ें की डेट एक्स्टेंट कर दिया है प्रन्तु फिर भी अभी कंसेप्ट आम जनता तक नहीं पहुंचा है उ तो उसको ब्याज की कई गुना दर पर उसको एससाई इंडस्ट्री को देना होता है सबसे पहली बात यह है कि गोर्मिट मन से और कानून से तो एससाई की मदद करना चाहती है प्रन्तु एससे की लिमिट जो डेड़ क्रोड अक्साइज में थी उसको घटा के इनोंने 20 ला बनाते थे तो एक साइज ना लगने की वजह से उनको एक अड्वांटेज था वह एक एड्वांटेज खतम हो गया है ऐसी राजिस्तान में साउथ में जो मालवल एक्स्ट्रेक्शन की यूनिट सी छोटी-छोटी पाढ़ियों में वो काम करते थे और एक डेड़ डेड़ क के स्लाब बनाते समय वो जो एक साइज की एक्जेंशन थी और नंबर ऑफ यूनिट्स थी इसको वो भूल गये इसको भूलने की वजह से उनके ओपर टैक्स की बहुत मार पड़ी है और एससाइज इंडस्ट्री की जो बेसिक एड्वांटेज है कि दो एंटर्पनियोर्श पी तो है प्रन्तु और चीजों की काफी कमी है इसलिए एससाइज इंडस्ट्री को बहुत भारी नुक्सान पहुंचेगा इवन जो घर पे एक बाइंडर है बाइंडर को कुछ टैक्स नहीं है प्रन्तु अब क्या कि रिवर्स चार्व मेकेनिजम में बाइंडर पर भी 18% जी एस्टी लगा दिया है इसलिए अब वो जो बाइंडर घर में अपनी वाइफ के साथ अपनी लड़की लड़के के साथ शान तक बाइंडिंग कर लेता था पांसो हजार पे की अब उसको अगर इकठा करके बेचने दुकानदार के पास जाएगा तीस पैंतिस हजार पे देखी कपड़े के वैपार पर इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है क्योंगी कपड़े के वैपार में जी एस्टी पांच परसंट टेक्स्टाइल पर आ गया प्रंतु जो इन्पूट क्रेडिट है जिसको की ओपनिंग स्टॉक पर मिलना चाहिए उनको वह सेक्शन वन के लिए ओबनिंग स्टॉक पर वह जो सी स्टी है सी स्टी है उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा इसलिए अभी तक गोर्मिट ने में यह क्लारिफाइड नहीं किया है और दूसरा कपड़े के वैपार में जो कपड़ा के वैपारी है लगबग 95% माल उनके पास है कपड़े का क इसलिए गोर्मिंट को चाहिए कि ट्राजिश्टनल रूल्स में कुछ बात करें जिसमें टेक्स्टाइल के ओपनिंग स्टॉक पे सेनवेट क्रेडिट मिले जिससे उनकी कौस्ट जो अल्लेडे इंक्लूडिड है उसमें उनको कुछ रहात मिले अब बात रही मार्बल ट्र में राजिस्तान और साउथ में जो छोटी-छोटी यूनिट्स है जिन में एक्साइज निल है प्रन्तु अब बीस लाग का लिमिट होने से उन पे एक्साइज बीस लाग पे लग गई क्योंकि अठाइस परसंट जो गोर्मेंट ने जी एस्टी रेट निकाला है उसमें उन नहीं लगता था वो भी लग गया इसका मतलब जो मार्बल था वो अब 14 परसंट मेंगा हो जाएगा क्योंकि इसमें भी मार्मल में भी 90 परसंट के करीब SSI यूनिट्स है उनकी कॉस्टिंग कम थी अब जो है आज से उनका जो कॉस्टिंग है बढ़ जाएगा 14 परसंट से परन्तु अब उस पर भी फरनीचर फिक्शर पर भी अठाइस परसंट आगया अब एक चोटे से गरीब आदमी ने अगर दो हजार धाई जार पे का अपनी डॉटर के शाथी में बैट देना है तो अब वह धाई जार का बैट जो है उसको 2560 रुपे का पड़ेगा गोर्मे अब क्या होगा कि यह अंडरग्राउंड बिलिंग स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि कस्टमर से सीधा 28% मांगेंगे कश्मा बोलेगा नहीं मुझे तू बिना बिलके दे दुकानदार को तो सेल करना है अब इसको इसलिए मेरी राय में मार्वल फनीचर फिक्चर को या तो य कुछ रेट कम करें और महेंगे जो महेंगे मार्वल्स हैं उस पर भले या 28 कर दें महें मार्ना के यूज होने वाली सस्ती फनीचर की आइटम है चोटी छोटी उन पर भी अटाइस परसंट पर टेक्स लगाने से यह इसका बहुत कैस्केट एफक्ट आएगा मेरी रहे में ये बहुत गलत कदम है जी एस्टी का वरकिंग कैपिटल पर भी बहुत बुरा असर पड़ेगा अब जैसे एक मारवल का वेपारी है वो एक लाग का माल लाया तो वहाँ से 28% टेक्स चुका के लाया उसका अगर मारवल घर पहुंचने में 20 दिन 15 दिन लग गए उसके बाद उसके मारवल का अवरेश टॉक रहता है उसके डैटर से तीन से चार मिने के रहते हैं तो इसका चार दो च्हें और 15 दिन साड़े छे मिने हो गए इसका मतलब साड़े अगर उसकी सेल एक लाक रुपिया तो एक लाक पर अठाईस हजार गुना छे इसका मतलब उसको इतना तो जी एश्टी हमेशा आप देखे रखना पड़ेगा जो कि वर्किंग कैपिटल के रिक्वार्मेंट बहुत बढ़ा देगा इसलिए चोटे-चोटे वेपारी हैं जिनका पंदरह बीस लाग पच्छीस लाग से जो ट्रेड करते हैं उनका ट्रेड खतम हो जाएगा इसमें स साथ आठ परसंट बढ़ने वाली है दिल्ली के वैपारी जो की इंपोर्ट करते हैं चाहिए वो विशाखा पड़नम पोर्ट से करें मद्राज से काकिनाड़ा से या बॉंबे से इंपोर्ट करते हैं और सीधा माल उनका गोडाउन पर चला जाता है और वो धीरे दिरे दिल दिल्ली आईजी एस्टी देना होगा इस तरीके से उसको टर्नोवर भी डबल हो जाएगी और जी आईजी एस्टी के बिल भी दो बार कटेंगे हलाकि मैं मानता हूं कि पुराने आईजी एस्टी का मॉडवेट मिल जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है प्रन्तु एक गो इसलिए मैं यह भी मानता हूं कि यह जी एस्टी लगने से जो वैपारी दिल्ली में आता था और सब चीजने ड्राइफ रूट कपड़ा और करियाने का समान लेकर कठाई चला जाता था अब उसको कोई दिल्ली में एडवांटेज नहीं मिलेगा और दिल्ली की जो बड़ी वैपार की मंडी हैं उनको काफी दिक्कत आने वाली है